हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वो है, अगर कहीं से भी स्टार्ट करें और कहीं तक भी सभी संख्याओं को जोड़ना पड़े, मतलब जिसमें कोई शर्त नहीं हो कि एक से ही स्टार्ट हो, ऐसी शर्त नहीं हो, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है। जैसे मैं आपको बोलूं कि एक से लगाकर 20 तक का योग निकालो, तो इसके लिए आप सब जानते हो कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus one divide by two, right, ये होता है। लेकिन अब मैं आपसे अगर ऐसा कहूं कि 51 से लगाकर 80 का योग ज्ञात करो, तो इक्यावन से लगाकर 80 का योग निकालना हो तो इसमें एक से शुरुआत नहीं हो रही है तो भी काम चल जाएगा, और चाहे एक से शुरुआत हो रही हो तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि कहीं से भी कहीं तक संख्याओं का योग है। चलो देखो तो इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो इसमें क्या करना है, आपको जो भी संख्या दे रखी हो, जैसे मैं एग्जाम्पल के साथ ही बताता हूं, जैसे एक से दस है, जो भी दो संख्या आपको दे रखी होगी जहां से जहां तक, तो आपको क्या करना है, पहले दोनों संख्याओं को जोड़ना है, उनका सम करना है, देन उनका डिफरेंस करना है। पहले एक बार जोड़ दो, एक बार घटा दो और प्लस कर दो वन। तो यहां से योग इंटू अंतर plus one divide by two. और इससे पहले आपने ये फॉर्मूला सब जानते होंगे, n n plus one divide by two, जो एक से स्टार्ट होता है। तो इसमें और इसमें फर्क क्या है वो देखो, पहला जो n है वो हो गया योग, दूसरा जो n है वो हो गया difference plus one divide by two, ठीक है। अब मैं ये सवाल दोनों से करके बताता हूं क्योंकि ये फॉर्मूला एक से होने पर लागू होता है। तो देखो एक से n तक, n का मतलब है लास्ट नंबर, तो 10 इंटू दस प्लस एक ग्यारह और ग्यारह बटा दो, तो दो से कट गया कितनी बार पांच, मतलब इसका आंसर आया 55। अगर यही सवाल इधर से करते हैं तो, तो पहले दोनों संख्या को जोड़ लो, तो 10 प्लस एक ग्यारह हो गया, फिर है इसमें से इसको एक बार घटा दो, तो 10 माइनस एक नौ, नौ प्लस एक डिवाइड बाय टू, तो ये हो गया ग्यारह इंटू दस बटा दो, तो दो से कितनी बार पांच, वापस हो गया कितना 55। दोनों सेम ही है, लेकिन यह है कि ये फॉर्मूला तभी काम करेगा जब एक से शुरुआत होगी। अब हम आते हैं एग्जाम्पल देखो कि जैसे आपसे पूछा जाए 21 से 40 तक का योग ज्ञात करो। अब 21 से 40 का योग ज्ञात करना है तो हम सेकंड वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, कहीं से भी कहीं तक। पहले दोनों को प्लस कर लो, तो पहले दोनों को प्लस कर लिया। अब क्या करना है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करो, तो 40 माइनस इक्कीस कितना हो गया, 19 हो गया, और 19 प्लस एक, अंतर में एक जोड़ना है, डिवाइड बाय टू कर लो, 61 ये हो गया 20 डिवाइड बाय टू, और 2 से 20 10 टाइम्स, तो आंसर हो गया फाइनली कितना 610। क्लियर? कहीं दो दो बार करने की जरूरत नहीं है कि एक से 40 निकालो फिर एक से 20 माइनस करो, ऐसा कुछ नहीं करना है। चलो एक और देख लेते हैं, जैसे 30 से 60 का योग निकालना है तो क्या करोगे, दोनों नंबर को पहले प्लस कर लो, तो 30 प्लस 60 हो गया, ये हो गया 90। अब क्या करो, इसमें से इसको माइनस कर दो, तो 60 माइनस 30 ये 30 प्लस एक डिवाइड बाय टू, तो यहां से हो गया 90 मल्टीप्लाई 31 डिवाइड बाय 2 और इससे काटे तो कितना हो गया 45। तो हमें 45 का ही तो इससे गुणा करना है, एक इंटू पांच ये हो गया पांच, पांच तीन पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, हासिल एक, चार तीन बारह और एक तेरह, तो ये हो गया आंसर कितना 1395। ठीक है दोस्तों, इस तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।